एक माता जी जो साड़ी पहने हुए वहाँ खड़ी हैं, खुले मैदान में, जिन्होंने अभी एक हाथ खड़ा किया, हाँ, कोई सेवादार देख रहा हो, तो वो बहुत बिचारी हैं, उनको लेता हो, अमीर लोग तो हमारे मंच पर आ जाते हैं, कभी गरीवों को भी आने द करो, बड़े बड़े पद पर बैटे, बड़ी बड़ी सरकार के सक्ता में जितने अधकारी हैं, वो तो हमारे पास पुल्स प्रोटोकॉल ले करके आ जाते हैं, उनका कौन हैं, जो क्राया उधार उठा कर आते हैं, पैदल चल करके आते हैं, तो हमारी प्रशाशन से भी नि लोगों को उनने पालवासियों की मदद करनी है जो दीन हीन है पिछड़े हैं बिछड़े हैं जिनका कोई नहीं है उनको भेजो भी माताजी को जो भील चेर पर बैठे हैं इनको अंधर करकर जिनको हमने बुलाया था तुम लोग मंच पर भभूती लेने यहां आजाओ सब को हम भभूती दें भील चेर बालों के साथी आजाएं हमारे पास हाँ उनको ये जो दादा जी टोपी लगाए बैठे हैं इनको भेट दो भेटा ये टोपी लगाए हुए हाँ इनको जड़ा भेट दें कुछ छोटे छोटे बच्चे लिए हुए पंड़िजी बता रहे हैं ये बच्चे चल नहीं पाते हैं बच्चे लिए यहां पर बैठे हैं सिथिलता है चल नहीं पाते हैं जनम जात दिक्कत है नसें अकड़ गई है एक बिटिया लिए बैठी है एक छोटा बच्चा को infection हो गया है तुम लोग अंदर भभूती लेने आ जाओ उपर बैठ जाओ बच्चों वहाँ उपर माता जी तुम भी बैठ जाओ जाओ जितने बच्चे गंभीर मरीज लेके आए सुनो तुम लोगों को हम भभूती दे रहे नियम पेशी सुरू कर देना भभूती ही कमाल कर देगी और आराम लगने लगेगा सन्यासी बाबा की भभूती कमाल कर गई क्या कर गई कमाल कर गई आजाओ बैठार दो इनको भी आउपर आते जाओ एक लाइन से बैठ जाओ अमीर तो बहुत मंच पर चड़ते हैं तुम लोग भी आओ ये दरबार तुम्हारा है हनमाण जी तुम्हारे है बागेश और भाम तुम्हारा है पूज श्री गहवासा वाले महाराजी भी बिराजमान है सभी संत महागौान बिराजमान है उनके चर्णों में ना करगड का दन्रबत प्रणाम अभी बैठे रहो हम तीन तक गिनेंगे एक दो और जे तीन बैठ जाओ अब जन्हें प्रेत बाधा है वो दोनों हाथों की मुठी बांदलो एंसे राम वहीं लाइन लगवाद हो बेठा हम वहीं भभूती दे देंगे लाइन लगवाद जितने भी गंबीर मरी जाए कल रात को वो बालक हम से बात करना चाहे रहाता जो भील चेर पर बैठा है हाँ उस बच्चे को भी आसीर बाध है हम भभूती दे रहे हैं उसको भी आराम लगे परेत बाधा वाले मुठी बांद लो हे सन्यासी बाबा की सेना बागेश और बाला जी की सेना जितने भी दरबार में परेत रोगी बैठे हैं उन्हें चमीटा की माल लगाई जाए राम उन्हें परेत रोगीओं को आँगे आने देना जहां जहां भी सेना पती परेत रोगी हैं चमीटा की माल लगाई जाए आप खटदी के बारे हरो नकटा हरो जरह इन बच्चों को एक तरब कर दो जरह प्रेत रोगीओं को अंदर आने देना सेना पती और चमीता मारो जितने भी प्रेत पंडाल के बाहरे प्रेत रोगी हैं इन्हें चमीता की माल लगाई जाए आने दो अंदो यहीं से साहब अंदर करा दो प्रेथ को खोल दे बही आ भूतों के लिए जगाए छोड़ दो जो खड़े हैं वो बैठ जा आंगे भी जो खड़े हैं पहले बैठ जा तुम बैठ जा राम भूत पिसाच महाँबीर जब भूत पिसाच महाँबीर जब भूत पिसाच इन प्रेतों को माल लगाओ सेनापती ये आए हैं प्रेत सेनापती जगड़ो इनके सिर में मारो चमीटा चिलाने लो ठटरी के बरे हरो सब लोग बोलो ओम बम बागे सुराए बीर बीराए हुम फट स्वाहा इनके सरीर में तपन बढ़ाई जाए प्रेतों के जिस सरीर में प्रेत है तपन बढ़ाई जाए ओम कलीम राम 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 र इसको पकड़ के लाओ ये हरामी प्रेथ है आप ती सेट बाला इसको पकड़ के लाओ ती सेट बाले प्रेथ को बगल वाले को हाँ एदारा एदारा अट बेर बेर और ते जमान लगाई जाए अब दोनों हाथ की मुठी बढ़ाई सेना बती ये बह। दिनों से परेसान है बालक पागल कर रहा है प्रेत इसको जड़ा मार तो लगाऊ और ते जमारो और तेज मारो इसे सेरे में मारा और तेज मारो और तेज मारो राम जड़ा उठा पटकर और मार सारे कैसो परेत आये थटनी के बरे उठके बैट बड़ा चैलेंज देता है तो बड़ा चैलेंज देता है न कटा ते अगर भूत है तो हमारे पास राम जी के धूत है बलो जए स्री रा जए स्री रा जए स्री रा इसको बांध ली आजाए बबूती लाओ कहां रहते हो अब कैसा लग रहा ठीक लग रहा ठीक लाओ अमारा बात कोई नहीं पत्या रहा था कि भूत परित लग रहा है उसा कोई नहीं अमारा बात बुझ रहा था कि इसका भूत नकल कर रहा है है सो बोल रहा था सभी नहीं नहीं वो गलत बोलते हैं तुमारे उपर गंदी सक्ती है पागल करती है दिमाग चड़ाती है तुम बागे सुधाम आ जई हो ठीक जाओ खुश रहो आज से आराम लगेगा ये भभूती लो जो खड़े हुए हैं बैट जा एक दो जे तीन सेना बदी ये जितने प्रेद रोगी आ गए इनकी जड़ा उठा पटक तेज करो राम सब लोग कहो भूत पिसाच महाँ बीर जबर भूत पिसाच महाँ बीर जबर बोलो ओम बम बागे सुराए बीर बीराए हुम फट स्वाहा और चमीटा की माल लगाई जाए सेना बती चिलाने दो सभी परेतों को और मार लगाई जाए इसको पकड़के लेके आओ जरब बच्चों ये जो लाल टी सेंट वाला है इसको पकड़के लेके आओ आज आप पकड़के ठैटरी के बरे आज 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 आजना इद्हारा इसको उपर की तरब खींचो जड़ा इसको बंधन में लो इस अन्याजी बाबा इस बालक की अरजी शुईकार कर लो ये बहुत परेसान है इसके पूरे सरीर में दुरगंद कर रहा है गंदे विचार लाता है मरने के लिए कह रहा है हे सम्याजी बाबा भागे सुबाले बाला जी इस बच्चा की अरजी सुईकार कर लो राम पूरे सरीर में लगा लो कहां से आये हो माईक लो कहां पड़ती है ये पहली बार आये हो जी जी दुर जी बागे सुदाम आजाओंगे आज आएंगे बहुत दिन से जूरी हो यूटूब से तिन चार बरसे कोई काम करने जा रहा हो प्यर दूखरता है कुछ कुछ हो जाता है तो तुमने दिखवाया नहीं है नहीं दिखवाया तो नहीं एक बार दिखवाया था यह 10-15 दिन में तो बोला नहीं पकर पा रहा है हम इसको आज ही रगड़ रहे हैं रोज तुम सन्यासी बाबा के नाम की पांच हवन की आहूती करना ठीक है पंडी जी बता देंगे और तुम बागेश और धाम आओ हम तुमें कबच दे देंगे पड़ो भूत बाधा का प्रभाव करवाया गया सवारी आती पेट में दर्द अपच बनाता है गंदे विचार देता भेजा गया है तंत्र है कट जाएगा आराम लगेगा जाव आसीरवाज है बागेश और धाम की अब तुम धाम आओ जाएगे गुरुदी से एक बार मिलिया आपने सजाजे रहेगी हमें जिंदा चिंदा मत कर तोरे घर पर होंगे भूत तो हमाई पास हैं राम जी के दूद बस सीता राम भर जपना हली उल्लाह वालों के चक्कर में नहीं पड़ना और हिंदू राश नहीं मुस्लिम से साधिक याओ गुरुजी एं मुस्लिम से अच्छा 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 बहुत बड़ी चलो जैस यारा इन सभी प्रेतों को जंजीर में बांदो जरा सेनापती और बाहर जतने प्रेत रह गए सबको जंजीर में बांदो राम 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 आज का दरबार चतरा धाम की इस पावं तीट के प्रांगड में एक दिबसी ये दरबार था लेकिन नेपाल हमारा है नेपाल के बासी हमारे है हम आते रहेंगे नेपाल में बार बार संकट मुक्ती के लिए बाला जी का दिब दरबार लगाते रहेंगे आप लोग बागे सुर्धाम भी पहुँचो धाम की महमा है बागे सुधाम कौन कौन आ रहा है हाँ हाथ नीचे कर लो अब आज बहुत समय हो गया हमें भूग भी लगे आई है और कथा भी हमको 30 मिनट बाद सुनानी है आदा घंटे में हम यहीं पीछे बैठ कर चाय पी लेते हैं और कथा में यहीं बैठ जाएंगे कथा सुनकर कौन कौन जाएगा हाथ उठा कथा आज सुनाएंगे कल कितने बजे से कथा है साड़े नौ बजे से कितने बजे से कल सुबह साड़े नौ बजे से कथा है कल का दरबार कल करेंगे कल की कथा कल करेंगे आज की कथा आज 30 मिनट बाद आधा घंटे बाद शुरू होगी तब तक भजन चलेंगे हम मरीजों को भभूती दे देते हैं जाओ जितने नेपाल के लोग भारत के लोग आज दरबार में आए हैं सब का भला हो जावे आसीरवाद है सब की अरजी स्वीकार हो जावे बुलो जैस याराम इन सभी प्रेतों को भभूती बांटनी हैं पंडिजी प्रेत रोगियों को भभूती देनी हैं सब प्रेतों को बांद लो जंजीर से जैस याराम इसी के साथ आज का दरबार बराम